इंडिया के दिल्ली में हर साल 29 जनवरी को Beating Retreat ceremony रखी जाती है। अभी इस साल ये चर्चा में इसलिए आ गया है क्योंकि Abide With Me जो है उसको सरकार ने ड्रॉप कर दिया था। ये हम आगे डिटेल में डिस्कस करेंगे। पहले देखो Beating Retreat होता क्या है और ये क्यों मनाया जाता है। 29 जनवरी को ये मनाया गया है इस साल भी, ठीक है। इस बार जो समारोह था उसमें एक हज़ार मेड इन इंडिया ड्रोन्स के ज़रिए आसमान को जगमगाया गया था। बहुत अच्छी लाइटिंग हुई थी। ड्रोन्स के ज़रिए अच्छे अच्छे इमेजेस आसमान पे बनाए गए थे, जैसे कि इंडिया का मैप, उसके बाद गांधी जी को भी शायद बनाया गया था। मतलब आप अगर Beating Retreat ceremony को देखोगे यूट्यूब पे तो बहुत ही सुंदर तरीके से लाइटिंग करी गई थी और जो ड्रोन्स इसमें यूज़ किए गए थे आपको जानकर हैरानी होगी, इंडिया के ही थे वो, ठीक है। इंडिया में ही उसके सारे पार्ट्स लगभग बनाए गए थे। बहुत ही प्यारा मतलब आसमान में दृश्य दिखाया जा रहा था अलग-अलग तरीके की चीज़ों को बनाकर ड्रोन्स के ज़रिए, ठीक है। ये जो सेरेमनी थी इसमें 26 धुनों को बजाया गया था। 1950 से जो बजती थी धुन Abide With Me, ठीक है, ये एक धुन है, है ना, ये एक म्यूज़िक है जो बजाई जाती है। देखो ये जो सेरेमनी होती है इसमें जितने भी सेना के जवान रहते हैं, जितने भी रहते हैं, वो लोग क्या करते हैं, बैंड्स लेके आते हैं, ठीक है, बहुत अच्छे अच्छे म्यूज़िक्स बजाते हैं। तो इस साल Abide With Me जो कि 1950 से अब तक बजता आ रहा था हर साल, उसको इस बार ड्रॉप कर दिया गया, उसको नहीं बजाया गया, ठीक है। ये जो धुन है ये इसी कारण से Beating Retreat न्यूज़ में आ गया है, Abide With Me को नहीं बजाया गया है, क्योंकि Abide With Me जो धुन थी ये महात्मा गांधी की बहुत ही पसंदीदा धुन थी, इसलिए इसको बजाया जाता था हर साल, ठीक है। लेकिन इस साल इसको नहीं बजाया गया, दूसरे म्यूज़िक्स को इसमें शामिल किया गया था, लता मंगेशकर जी के गाने को भी शामिल किया गया था, ठीक है। तो इससे अपोजिशन के जो लीडर्स थे उन्होंने थोड़ा हंगामा कर दिया था, बट फाइनली ये आ, हो गया, है ना। Beating Retreat जो है असल में क्या होता है कि जो हमारा रिपब्लिक डे का सेरेमनी होता है 26 से जो शुरू होता है, उसके एंडिंग का एक कार्यक्रम होता है, ठीक है। जब वो ख़त्म होता है तो सब सारे बैंड वाले, फिर सेना के जो तीनों सेना के जो जवान होते हैं वो जब वापस जाते हैं तीन दिन की रिपब्लिक डे सेरेमनी के बाद, चाहे वो थल सेना हो यानी कि जो हमारी इंडियन आर्मी की सेना हो या एयरफोर्स की सेना हो या नेवी की सेना हो, तो वो बैंड के साथ जब वापस जाते हैं रिपब्लिक डे का जो सेरेमनी होता है उसके तीन दिन के कार्यक्रम के बाद यानी 29 जनवरी को, तो उसको Beating Retreat कहते हैं। उस दिन बहुत अच्छे अच्छे ट्रेडिशनल म्यूज़िक्स बजाए जाते हैं, मार्च होता है, ठीक है, बैंड्स का मार्च होता है, चाहे वो नेवी की बैंड हो, चाहे एयरफोर्स की हो, चाहे आर्मी की बैंड हो, उनका बहुत बढ़िया मार्च होता है और ये हर साल होता है, ठीक है। और ये जो Beating Retreat ceremony है ये आज की नहीं है, ये सेवनटीन सेंचुरी में भी होता था, पुराने ज़माने में भी होता था। उस समय पे पुराने ज़माने में जो Beating Retreat है वो कई सारी कंट्रीज़ में होता था, आज भी कई सारी कंट्रीज़ में होता है। ये होता ये था कि जब लड़ाइयाँ होती थी सेनाओं के बीच में, अलग-अलग लोगों की जो सेनाएं हैं उनके बीच में जब लड़ाई होती थी, तो सूर्यास्त होने पर आपने सुना होगा कि लड़ाई ख़त्म करके सेना वापस लौट जाते थे, है ना, हर दिन।
तो जैसे ही सूर्यास्त होता था तो हथियार रखकर अपने अपने कैंप में सेनाएँ जाती थी दोनों तरफ की। तो एक जो संगीतमय समारोह होता था, म्यूजिकल समारोह होता था, इसे Beating Retreat कहा जाता है, ठीक है। जब सेना वापस जाती थी सूर्यास्त होने के बाद, इसको Beating Retreat कहा जाता है। नाइनटीन फिफ्टीज़ में इंडिया में Beating Retreat की शुरुआत हुई। तब इंडिया के जो सेना थे मेजर रॉबर्ट, उन्होंने इस सेरेमनी को सेनाओं के बैंड्स के डिस्प्ले के साथ पूरा किया था। और ये जो सेरेमनी है इसमें राष्ट्रपति बतौर चीफ गेस्ट शामिल होते हैं। इस सेरेमनी के दिन जो बैंड बजता है, म्यूज़िक वगैरह बजती है, उसके बाद रिट्रीट का एक फाइनल म्यूज़िक बजता है, एक धुन बजता है। उस दौरान जो बैंड मास्टर होते हैं वो हमारे प्रेसिडेंट के पास जाते हैं और बैंड वापस ले जाने की परमिशन मांगते हैं। इसका मतलब ये होता है कि 26 जनवरी का जो सेरेमनी था वो पूरा हो गया है और बैंड मार्च वापस जा रहे हैं। जिस समय पे जो इंडिया का बहुत ही एक लोकप्रिय, बहुत ही प्यारा म्यूज़िक माना जाता है, सारे जहाँ से अच्छा, इसको बजाया जाता है, ठीक है, जब वो वापस जा रहे होते हैं। मतलब 26 जनवरी का जो सेरेमनी होता है वो तीन दिन में पूरा हो गया है। अब हम इजाज़त चाहते हैं कि हम वापस जा रहे हैं अपने अपने काम पर, ठीक है। क्योंकि 26 जनवरी से जो रिपब्लिक डे का समारोह चालू होता है तो तीनों सेनाओं के जो लोग होते हैं, जो जवान होते हैं, वो वहाँ पर ही होते हैं और तीन दिन बहुत ही बढ़िया समारोह होता है। इस साल तो बहुत ही बढ़िया हुआ है, ठीक है। ड्रोन लाइटिंग शो तो इस साल का देखने लायक था, अगर आपको टाइम मिले तो आप यूट्यूब में ज़रूर देखना। और जो परफॉर्मेंस थी मिलिट्री बैंड्स की वो भी बहुत बढ़िया थी, कुछ नए धुन भी शामिल किए गए थे। बहुत ही अच्छा एक परेड हुआ था, बहुत ही अच्छा मार्च हुआ था, हर साल ही देखने लायक रहता है। लेकिन इस साल न्यूज़ में ज़्यादा आ गया क्योंकि Abide With Me को ड्रॉप कर दिया गया था, ठीक है। तो ये होती है beating retreat ceremony. I hope आपको ये टॉपिक समझ में आया होगा। कोई भी डाउट या कन्फ्यूजन हो तो आप मुझे कमेंट बॉक्स में पूछ सकते हैं। ज़्यादा से ज़्यादा current affairs अपडेट्स के लिए इस चैनल को सब्सक्राइब करें। आज के लिए इतना ही, thank you.